नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का स्पेशल GuruG यूट्यूब चैनल पर। तो दोस्तों, जैसा कि आप सभी को पता है, DSSSB post code बत्तीस बटे इक्कीस SPECIAL EDUCATOR PRIMARY का फर्स्ट कट ऑफ रिजल्ट आ चुका है और जो भी कैंडिडेट सिलेक्ट किए गए हैं उन सभी के लिए, उन सभी से E dossier अपलोड करने के लिए बोला गया है। तो दोस्तों, बहुत सारे कैंडिडेट्स ऐसे हैं जिनको बहुत सारी कन्फ्यूजन है कि E dossier के लिए कौन-कौन से डॉक्यूमेंट्स तैयार करने हैं। तो दोस्तों, E dossier का जो लिंक है वो अभी स्टार्ट नहीं हुआ है, लेकिन लिंक स्टार्ट होने से पहले आपको अपने डॉक्यूमेंट तैयार कर लेने हैं ताकि लिंक स्टार्ट होने के बाद आप जल्द से जल्द अपना E dossier अच्छे से भर सकें। तो दोस्तों, इस वीडियो में हम जानेंगे कि पोस्ट कोड बत्तीस बटे इक्कीस SPECIAL EDUCATOR PRIMARY में अपलोड करने के लिए, E dossier में अपलोड करने के लिए आपको कौन-कौन से डॉक्यूमेंट किस फॉर्म में तैयार करके रखने हैं। तो शुरू से आखिर तक इस वीडियो को ज़रूर देखिए दोस्तों, ये वीडियो आप सभी के लिए बहुत ज़्यादा हेल्पफुल होने वाली है। तो दोस्तों, मैं यहाँ पर आपको सैंपल दिखाने वाला हूँ पोस्ट कोड पंद्रह बटे सत्रह SPECIAL EDUCATOR PRIMARY, जो DSSSB की पिछली बार वैकेंसी आई थी SPECIAL EDUCATOR की 2017 में, तो उसमें E dossier किस तरह से भरा गया था और क्या-क्या डॉक्यूमेंट उस टाइम पर DSSSB ने E dossier में मांगे थे। तो दोस्तों, सबसे पहले आपको अपनी जो OARS website है DSSSB की, वहाँ पर जाकर लॉगिन करना होगा। लॉगिन करने के बाद दोस्तों, आपको यहाँ पर ये जो E dossier का टैब है, इस E dossier के टैब पर क्लिक करना होगा और इसके बाद अपना पोस्ट कोड, जिस पोस्ट कोड का E dossier आपको भरने के लिए बोला जाएगा वो वहाँ पर शो होगा और उस पर आपको सिलेक्ट करना होगा। सिलेक्ट करने के बाद दोस्तों, आपके सामने जो सबसे पहला पेज ओपन होगा वो होगा आपकी पर्सनल इन्फॉर्मेशन। तो दोस्तों, यहाँ पर ये सारी चीज़ें आपको वहाँ पर पहले से ही प्रीफिल्ड नज़र आएंगी, जिसमें आपका नाम होगा, name of candidate, father's name, mother's name. दोस्तों, यहाँ पर मैंने प्राइवेसी रीजंस की वजह से चीज़ों को हाइड कर दिया है, लेकिन जब आप अपना E dossier open करेंगे तो आपको यहाँ पर अपनी डिटेल नज़र आएंगी। इसके बाद स्पाउस नेम, तो यहाँ पर ये ब्लैंक दिखाई देगा अगर आपने फॉर्म में इसको शो नहीं किया है तो। इसके बाद आपका परमानेंट एड्रेस और कॉरेस्पॉन्डेंस एड्रेस यहाँ पर शो होगा। इसके बाद पिन कोड, आपका mobile number, email ID, date of birth और एज एज ऑन। तो दोस्तों, एज एज ऑन यहाँ पर 31 जनवरी 2018 लिखी है। तो आपके केस में दोस्तों, जो पोस्ट कोड बत्तीस बटे इक्कीस की फॉर्म भरने की लास्ट डेट होगी, यहाँ पर वो डेट मेंशन होगी और यहाँ पर अपने आप ही आपकी जो एज है वो कैलकुलेट करके यहाँ पर दिखाई देगी। दोस्तों, इस पहले पेज में आप केवल स्पाउस नेम और अपना एड्रेस यहाँ पर एडिट कर सकते हैं, इसके अलावा बाकी डिटेल्स यहाँ पर एडिट नहीं हो सकती।
दोस्तों, ये सारी चीज़ें अच्छे से देखने के बाद, एडिट करने के बाद आपको यहाँ पर नेक्स्ट पर क्लिक करना होगा। इसके बाद दोस्तों E dossier का नेक्स्ट पेज ओपन होगा। तो दोस्तों, ये E dossier का नेक्स्ट पेज ओपन होगा, जिसमें आपसे काफ़ी सारे डॉक्यूमेंट्स मांगे गए हैं। तो दोस्तों, यहाँ पर ये भी जो ये डॉक्यूमेंट जो मांगे गए हैं, यही सारे डॉक्यूमेंट्स आपको अपने E dossier भरने से पहले तैयार करके रखने हैं। तो आइए देख लेते हैं कि पंद्रह बटे सत्रह जो पिछली बार की DSSSB की SPECIAL EDUCATOR VACANCY थी, उसमें क्या-क्या डॉक्यूमेंट मांगे गए थे। तो दोस्तों, सबसे पहले तो आपकी एक फ़ोटो यहाँ पर मांगी जाएगी। तो दोस्तों, आपको अपनी एक पासपोर्ट साइज़ फ़ोटो यहाँ पर तैयार करके रख लेनी है। उसका फॉर्मेट क्या रखना है, photo should be in JPG JPEG format, और मैक्सिमम साइज़ फ़ोटो का रहेगा चालीस के बी, और जिसकी विड्थ रहेगी 110 पिक्सल और हाइट रहेगी 140 पिक्सल। तो दोस्तों, इसी फॉर्मेट में आपको अपनी एक फ़ोटो तैयार करके रख लेनी है। इसके बाद आपको अपने सिग्नेचर अपलोड करने हैं। सिग्नेचर का जो साइज़ रहने वाला है दोस्तों, वो बीस के बी रहेगा जेपीजी या जेपीईजी फॉर्मेट में, और विड्थ और हाइट 140 बाई 110 यहाँ पर रखनी होगी। इसके बाद आपको आधार कार्ड यहाँ पर दोस्तों ऑप्शनल है, तो आप चाहें तो आधार कार्ड अपलोड कर सकते हैं या फिर आधार कार्ड नहीं चाहते अपलोड करना तो यहाँ पर ऑप्शनल बताया गया है। लेकिन अगर आपके पास अपना आधार कार्ड है और उसमें सारी डिटेल बिल्कुल ठीक है तो मैं आपको सलाह दूँगा कि आपको यहाँ पर अपना आधार कार्ड अपलोड करना चाहिए। आधार कार्ड को एक पीडीएफ फॉर्म में अपलोड करना होगा और पीडीएफ आपको दो एमबी से कम की पीडीएफ बनाकर रखनी होगी। इसके बाद दोस्तों यहाँ पर मांगा जा रहा है आपका टेंथ सर्टिफिकेट। तो यहाँ पर दोस्तों टेंथ सर्टिफिकेट यहाँ पर एज प्रूफ के तौर पर मांगा जा रहा है। तो आपका जो भी टेंथ का सर्टिफिकेट है जिसमें आपकी डेट ऑफ बर्थ अच्छे से मेंशन है, उसकी एक उसको स्कैन करके इसको पीडीएफ फॉर्म में बनाना है आपको। दो एमबी से कम की पीडीएफ यहाँ पर रखनी है और उसको यहाँ पर अपलोड कर देना है। इसके बाद दोस्तों थंब इंप्रेशन। तो दोस्तों थंब इंप्रेशन में पिछली बार भी ये डाउट था कि बताया नहीं गया था कि राइट थंब अपलोड करना है या फिर लेफ्ट थंब। तो यहाँ पर पिछली बार काफ़ी सारे कैंडिडेट्स ने इसी एक बॉक्स में दोनों थंब स्कैन करके अपलोड कर दिए थे। तो जैसा कि यहाँ पर आप देख सकते हैं, मैं जूम करके दिखा देता हूँ, यहाँ पर दोनों थंब अपलोड किए गए थे और लेफ्ट और राइट उसके नीचे लिख दिया गया था। तो कुछ इसी तरीके से आप इस बार भी कर सकते हैं, या फिर जैसा भी फर्दर नोटिफिकेशन में आपको बताया जाएगा, हो सकता है यहाँ पर मेंशन कर दिया जाए कि कौन सा थंब अपलोड करना है, तो आप उसी हिसाब से आगे का एक्शन ले सकते हैं। जो थंब इंप्रेशन आपको अपलोड करना है वो भी जेपी, जेपीजी या जेपीईजी फॉर्मेट में अपलोड करना है। उसकी जो मैक्सिमम साइज़ रखना है चालीस के बी रखना है और विथ 110 और हाइट 140 पिक्सल रखनी है। इसके बाद जो ओबीसी कैटेगरी के कैंडिडेट्स हैं, ये ऑप्शन उनके लिए है कि ओबीसी क्रीमी लेयर का सर्टिफिकेट अपलोड करना है, ये भी यहाँ पर ऑप्शनल बताया गया है।
तो जो भी कैंडिडेट ओबीसी कैटेगरी से बिलोंग करते हैं, ये ऑप्शन सिर्फ उन्हीं के लिए है, बाकी सभी कैटेगरी के कैंडिडेट्स इस ऑप्शन को इग्नोर करेंगे। तो यहाँ पर भी जो ओबीसी सर्टिफिकेट है वो आपको स्कैन करके पीडीएफ बनानी होगी और दो एमबी से कम की पीडीएफ यहाँ पर रखनी है। इसके बाद documentary proof of recognition of degree course as well as university institution itself. तो दोस्तों यहाँ पर बोला जा रहा है कि आपने जिस कॉलेज से अपना डिप्लोमा किया है उस कॉलेज का रिकॉग्निशन का सर्टिफिकेट पीडीएफ फॉर्म में यहाँ पर आपको अपलोड करना है। दोस्तों मेन ये मांगा जाता है प्राइवेट इंस्टीट्यूट से। तो जितने भी कैंडिडेट्स ऐसे हैं जिन्होंने किसी भी प्राइवेट इंस्टीट्यूट से स्पेशल एजुकेशन में डिप्लोमा किया है, तो उन सभी को अपने कॉलेज जाकर अपने कॉलेज से उनका कॉलेज का रिकॉग्निशन का लेटर, उसकी कॉपी वहाँ से मिल जाएगी। वहाँ से आप उस रिकॉग्निशन लेटर की कॉपी ले सकते हैं और उसकी पीडीएफ बनाकर यहाँ पर अपलोड कर सकते हैं। इसके अलावा जो गवर्नमेंट इंस्टीट्यूट के कैंडिडेट हैं वो भी ये, ये यहाँ पर अपना कॉलेज का रिकॉग्निशन प्रूफ अपलोड कर सकते हैं। उनको भी कॉलेज का रिकॉग्निशन प्रूफ उनके कॉलेज से मिल जाएगा। इसके बाद कॉपी ऑफ एडमिट कार्ड। तो दोस्तों यहाँ पर जो पोस्ट कोड बत्तीस बटे इक्कीस के कैंडिडेट हैं, जो आपका बत्तीस बटे इक्कीस का एडमिट कार्ड था जिस पर इन्विजिलेटर ने साइन किए थे, वही सेम एडमिट कार्ड आपको स्कैन करके पीडीएफ बनानी है और दो एमबी से कम की पीडीएफ रखनी है और वही एडमिट कार्ड आपको यहाँ पर अपलोड करना है। दोस्तों बहुत सारे कैंडिडेट ऐसे हैं जिनका एडमिट कार्ड खो गया है या फिर इन्विजिलेटर के साइन नहीं हुए थे, तो बहुत ज़्यादा कन्फ्यूज़न में है कि वो लोग अब क्या करें। तो दोस्तों एडमिट कार्ड खो जाने की स्थिति में यहाँ पर DSSSB का एक नोटिस है और उसमें यहाँ पर बताया गया है कि you are directed to upload the copy of admit card duly signed by the invigilator on the day of exam. तो यहाँ पर इस कैंडिडेट की डॉक्यूमेंट में कुछ कमी थी जिसमें बताया गया है कि उसको क्या करना है। यहाँ पर और करके लिखा गया है copy of copy of the FIR in case lost of admit card. तो जो भी कैंडिडेट ऐसे हैं जिनका बत्तीस बटे इक्कीस पोस्ट कोड का एडमिट कार्ड खो गया है और अब वो ये कन्फ्यूजन में है कि यहाँ पर कौन सा डॉक्यूमेंट अपलोड करें कॉपी ऑफ एडमिट कार्ड वाले कॉलम में, तो ये मैंडेटरी है दोस्तों करना। तो अगर आपके पास एडमिट कार्ड है और ड्यूली साइंड है इन्विजिलेटर द्वारा तो आपके पास कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन अगर आपका एडमिट कार्ड खो गया है किसी भी कारण से तो आपको एक एफआईआर करनी होगी और उस एफआईआर की कॉपी यहाँ पर इस कॉलम में अपलोड करनी होगी। तो उम्मीद है दोस्तों ये E dossier का सेकंड पेज है, इसमें जो भी डॉक्यूमेंट थे वो आप सभी को तैयार करके रख लेने हैं। जैसे ही E dossier का लिंक ओपन होगा हम एक अलग से वीडियो बनाएंगे E dossier भरना कैसे है। तो ये सेकंड पेज यहाँ पर सारी चीज़ें अपलोड करने के बाद आपको नेक्स्ट पर क्लिक करना होगा। नेक्स्ट पर क्लिक करने के बाद दोस्तों सबसे मेन पेज यहाँ पर ओपन होगा जो है E dossier का थर्ड पेज। तो यहाँ पर चीज़ें आपको कुछ इस तरीके से नज़र आने वाली है दोस्तों। दोस्तों ये भरे हुए E dossier का स्क्रीनशॉट है।
तो यहाँ पर चीज़ें ऑलरेडी फिल्ड हैं। जब आपके सामने आपका E dossier का ये वाला पेज ओपन होगा तो इसमें कुछ ही चीज़ें यहाँ पर फिल होंगी और बाकी सारी चीज़ें यहाँ पर ब्लैंक नज़र आएंगी और वो आपको फिल करनी होगी। तो यहाँ पर तीन चीज़ें आपको नज़र आने वाली है पोस्ट कोड बत्तीस बटे इक्कीस के E dossier के थर्ड पेज में। सबसे पहले आपको ट्वेल्थ यहाँ पर लिखा होगा और आपके मार्क्स यहाँ पर पहले से ही शो हो रखे होंगे। आपको यहाँ पर फिल करना होगा date of declaration of result और अपने स्कूल का नाम, और यहाँ पर आपको सिलेक्ट करना होगा कि आपका स्कूल गवर्नमेंट था या फिर प्राइवेट। दोस्तों अगर आप यहाँ पर प्राइवेट सेलेक्ट करते हैं तो उसी के नीचे यहाँ पर उसका रिकॉग्निशन प्रूफ अपलोड करने का ऑप्शन आ जाएगा। अगर आप गवर्नमेंट सेलेक्ट करते हैं तो कोई भी आपको प्रूफ लगाने की यहाँ पर ज़रूरत नहीं है। इसके बाद डिप्लोमा, जो आपने डिप्लोमा किया था उसके बारे में यहाँ पर डिटेल मांगी जाएगी, उसमें भी आपको गवर्नमेंट या प्राइवेट सेलेक्ट करना होगा। अगर आप गवर्नमेंट सेलेक्ट करते हैं, आपका गवर्नमेंट इंस्टीट्यूट है, तो कोई भी डॉक्यूमेंट अपलोड करने का ऑप्शन नहीं आएगा। लेकिन अगर आप प्राइवेट सेलेक्ट करते हैं तो डॉक्यूमेंट अपलोड करने के लिए यहाँ पर ऑप्शन नज़र आएगा। इसके बाद अदर में दोस्तों यहाँ पर सीटेट की डिटेल होंगी और सीटेट जैसा कि आपको पता है कि सीबीएसई द्वारा कंडक्ट किया जाता है, तो आप सभी कैंडिडेट सीबीएसई सीटेट वाले कॉलम में गवर्नमेंट इंस्टीट्यूट सेलेक्ट करेंगे। इसके बाद दोस्तों बाकी सभी डॉक्यूमेंट जो आपको अपलोड करने हैं वो देख लेते हैं। दोस्तों सबसे पहले यहाँ पर बोला जा रहा है सीनियर सेकेंडरी स्कूल सर्टिफिकेट और इट्स इक्विवेलेंट, यानी ट्वेल्थ का आपका सर्टिफिकेट, जो ट्वेल्थ क्लास आपने पास की थी उसका सर्टिफिकेट यहाँ पर आपको अपलोड करना है। दोस्तों ये जो सर्टिफिकेट है ये भी दो एमबी से कम का ही आपको रखना है, उसकी पीडीएफ बनाकर यहाँ पर अपलोड करनी है। इसके अलावा ट्वेल्थ की मार्कशीट यहाँ पर पीडीएफ बनाकर अपलोड करनी है। बहुत सारे कैंडिडेट ऐसे हैं जिनके पास ट्वेल्थ क्लास में मार्कशीट कम सर्टिफिकेट मिला है, तो उनके पास सिर्फ एक ही डॉक्यूमेंट है जिसमें मार्कशीट कम सर्टिफिकेट लिखा है, यानी वही मार्कशीट है और वही सर्टिफिकेट है। तो ऐसी स्थिति में दोस्तों आपको इन दोनों कॉलम में वही सेम डॉक्यूमेंट अपलोड कर देना है और यहाँ पर रिमार्क में लिख देना है मार्कशीट कम सर्टिफिकेट दोनों बॉक्सेस में। आगे बढ़ते हैं दोस्तों, आगे जो डॉक्यूमेंट मांगा जा रहा है वो मांगा जा रहा है certificate of two year diploma in special education recognise by RCI. तो दोस्तों आपने जो भी स्पेशल एजुकेशन में दो साल का डिप्लोमा किया है उसके डिप्लोमा की जो कॉपी है उसको स्कैन करके दो एमबी से कम की पीडीएफ बनाकर यहाँ पर अपलोड करनी है। इसके बाद चौथा कॉलम है मार्कशीट ऑफ फर्स्ट ईयर और first and second semester of diploma in special education. तो दोस्तों कुछ कॉलेजेस ऐसे हैं जहां पर आपको दो साल के अंदर चार मार्कशीट मिलेंगी, जिसमें सेमेस्टर वाइज मार्कशीट होती हैं, first semester, second semester, third और फोर्थ सेमेस्टर। या फिर कुछ कॉलेज ऐसे हैं जहां पर ईयर ईयरली मार्कशीट मिलती है, फर्स्ट ईयर की मार्कशीट और सेकंड ईयर की मार्कशीट। अगर आपके पास दो मार्कशीट हैं जो कि एक फर्स्ट ईयर की है और एक सेकंड ईयर की है, तो यहाँ पर आपको केवल एक फर्स्ट ईयर की मार्कशीट स्कैन करके दो एमबी से कम की पीडीएफ बनानी है और अपलोड करनी होगी। इसके अलावा अगर आपके पास चार मार्कशीट हैं तो आपके पास फर्स्ट सेमेस्टर और सेकंड सेमेस्टर की दो मार्कशीट होगी, उन दोनों की एक मर्ज पीडीएफ बनानी है और यहाँ पर आपको अपलोड करनी है।
इसी तरह से दोस्तों सेकेंड ईयर की मार्कशीट आपको अपलोड करनी होगी, ये भी मैंडेटरी यहाँ पर बोला गया है। इसके बाद registration certificate issued by rehabilitation rehabilitation council of India. तो यहाँ पर आपको दोस्तों अपना R C I C R R registration number जो आपको मिलता है कोर्स करने के बाद आर सी आई के द्वारा, उसका सर्टिफिकेट यहाँ पर आपको अपलोड करना है। उसको भी दो एम बी से कम की पीडीएफ बनाकर यहाँ पर आपको अपलोड करना है। इसके बाद दोस्तों सेवन्थ और लास्ट पॉइंट यहाँ पर जो बोला गया था पंद्रह बटे सत्रह के पोस्ट कोड में, ये सीटेट सर्टिफिकेट। तो दोस्तों सीटेट सर्टिफिकेट यहाँ पर जो भी सीटेट सर्टिफिकेट आपने फॉर्म भरते समय मार्क्स शो किए थे, वही वाला सीटेट सर्टिफिकेट आपको यहाँ पर स्कैन करके अपलोड करना होगा। तो बहुत सारे कैंडिडेट ऐसे हैं जो ये कन्फ्यूजिंग कन्फ्यूज़न में है कि डिजी लॉकर वाला सीटेट सर्टिफिकेट यहाँ पर वैलिड होगा या नहीं। तो दोस्तों पहले जो सीटेट सर्टिफिकेट था वो ऑफलाइन मोड में आता था, बाय पोस्ट आपके घर पे आता था, लेकिन कुछ सालों से सीबीएसई ने ऑफलाइन मोड में सर्टिफिकेट इशू करना बंद कर दिया है। सिर्फ और सिर्फ डिजी लॉकर के माध्यम से सीटेट सर्टिफिकेट और मार्कशीट डाउनलोड की जाती है, तो जो कि 100% वैलिड है। तो अगर आपके पास डिजी लॉकर वाला सीटेट सर्टिफिकेट है तो आप यहाँ पर वो अपलोड कर सकते हैं। दोस्तों ये था थर्ड पेज E dossier का। यहाँ पर सारी डिटेल केयरफुली फिल करने के बाद आपको यहाँ पर नेक्स्ट पर क्लिक करना होगा। इसके बाद दोस्तों E dossier का लास्ट पेज यहाँ पर ओपन होगा, जो कुछ इस तरह से दिखाई देगा। List of other miscellaneous document if any, maximum seven. तो दोस्तों ये E dossier का चौथा और आखिरी पेज है जो आपके सामने ओपन होगा। यहाँ पर दोस्तों सिर्फ और सिर्फ एक कॉलम आपको नजर आएगा। यहाँ पर पिछली बार रिहेबिलिटेशन क्वालिफिकेशन सर्टिफिकेट यहाँ पर मैंने अपलोड किया था। यहाँ पर आपका अगर कोई भी क्वेरी है, कोई भी ऐसी चीज़ है जो आपको एडिट करनी है या फिर आपके डॉक्यूमेंट में डॉक्यूमेंट में किसी भी प्रकार की कमी है जिसके अगेंस्ट आप कोई यहाँ पर डॉक्यूमेंट्री प्रूफ अपलोड करना चाहते हैं, चाहे कोई एफिडेविट हो या फिर गजट नोटिफिकेशन हो, तो यहाँ पर आप अपलोड कर सकते हैं। यहाँ पर एक सिंगल कॉलम मिलेगा, उसी सिंगल कॉलम में आप जितने चाहें डॉक्यूमेंट एक ही पीडीएफ में मर्ज कर कर यहाँ पर अपलोड कर सकते हैं और रिमार्क में लिख सकते हैं कि आपने क्या चीज़ अपलोड की है। यहाँ पर मैक्सिमम सात डॉक्यूमेंट बोला जा रहा है कि मैक्सिमम सेवन डॉक्यूमेंट आप यहाँ पर अपलोड कर सकते हैं और पीडीएफ का साइज़ दोस्तों दो एमबी से कम ही रखना होगा। तो यहाँ पर जो भी मिसलेनियस डॉक्यूमेंट हैं, अगर आपके नेम में कुछ एडिट एरर है उसके सपोर्ट में आप कोई एफिडेविट लगाना चाहते हैं या फिर किसी और चीज़ में कमी है आपके डॉक्यूमेंट में और उसके बारे में आप कोई एफिडेविट या कोई और डॉक्यूमेंट यहाँ लगाना चाहते हैं, तो यहाँ पर आपको लास्ट पेज पर वो ऑप्शन दिखाई देगा। तो दोस्तों ये सारे डॉक्यूमेंट हैं जो आपको पोस्ट कोड बत्तीस बटे इक्कीस SPECIAL EDUCATOR PRIMARY के E dossier भरने के लिए आपको रेडी करके रखने होंगे।
और दोस्तों E dossier अपलोड किस तरह से करना है इसकी एक अलग से वीडियो बनाई जाएगी दोस्तों। जैसे ही ई डोजर E dossier का लिंक एक्टिव होगा तो आपके आपको अच्छे से पूरा प्रोसेस बताया जाएगा कि आपको ई डोजर फिल कैसे करना है। दोस्तों ई डोजर फिल करते समय बहुत आपको सावधानी बरतनी है। ई डोजर आपको खुद ही फिल करें तो सबसे ज़्यादा अच्छा रहेगा। साइबर कैफ़े की मदद ना लें तो ज़्यादा अच्छा रहेगा। जिस किसी ने आपके साथी ने या फिर आपके सीनियर टीचर ने पहले ई डोजर फिल कर रखा हो, अगर आप उससे गाइडेंस लेकर अपना ई डोजर भरेंगे तो आपके लिए बहुत ज़्यादा फ़ायदेमंद रहेगा। दोस्तों, उम्मीद है आपको ये वीडियो अच्छी लगी होगी और जो भी डॉक्यूमेंट आपको तैयार करने हैं वो आपको अच्छे से समझ आ गए होंगे। सभी डॉक्यूमेंट पीडीएफ फॉर्म में तैयार करने हैं और पीडीएफ का साइज़ जो रहेगा दो एमबी से कम का रहेगा। कुछ चीज़ें हैं जो आपको फोटोग्राफ में अपलोड करनी है, जैसे कि जो कि जी जे पी ई जी फॉर्मेट में रखना है और उसका साइज़ यहाँ पर आपको अच्छे से मैंने बता दिया है कि किस साइज़ में, किस डायमेंशन में वो चीज़ें आपको रखनी है। दोस्तों, अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी है तो इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक कीजिए, शेयर कीजिए अपने दोस्तों में, ताकि ज़्यादा से ज़्यादा कैंडिडेट को ये जानकारी मिल सके और वो जल्द से जल्द अपने डॉक्यूमेंट तैयार करके रख सकें। दोस्तों ई डोजर के बारे में जो भी आपके डाउट्स हैं वो आप कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं। हम कोशिश करेंगे कि ज़्यादा से ज़्यादा आपकी हेल्प कर सकें। दोस्तों, ऑल इंडिया में स्पेशल एजुकेशन और टीचिंग वैकेंसीज से जुड़ी सभी प्रकार की ऑथेंटिक जानकारी पाने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। धन्यवाद दोस्तों, मिलते हैं आपसे अगली वीडियो में।